हेलो फ्रेंड्स, मैं जयप्रकाश आप सब लोगों का अपने यूट्यूब चैनल JP Hydraulic Circuit में स्वागत करता हूं। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं cartridge logic valve का पार्ट 2। उसमें हमने देखा था कि cartridge logic valve क्या होता है, कैसे काम करता है, इसका फंक्शन सारा देखा था। अभी हम क्या करेंगे कि वो cartridge logic valve हम किस तरह से यूज़ करते हैं और क्यों यूज़ करते हैं, ठीक है। उसमें तो हमने उसका कंस्ट्रक्शन वर्किंग सब देखा था, क्यों यूज़ करते हैं ये भी देखा था, ठीक है। और उसको वर्क करके देखा था उसका रनिंग वीडियो कि वो कैसे रन करता है। इसमें हम देखेंगे कि, कि इसको यूज़ करने की ज़रूरत क्या पड़ी, इतना हेवी सर्किट हो जाता है हमारा, क्योंकि हम सीधा एक direction control लगा सकते हैं सीधा, और हमारा क्या है पंप से हमारा आ रहा है सीधा direction control direction control से सीधा हमारा इसमें सिलेंडर में, तो उससे भी हमारा चल सकता है, ठीक है। तो इतना बड़ा सर्किट करने की क्या ज़रूरत है, तो यही आज समझने की कोशिश करेंगे कि इतना बड़ा सर्किट हम क्यों बना रहे हैं बेकार में, ठीक है, इसकी ज़रूरत क्या है। तो बने रहिए वीडियो मेरे वीडियो में, और वीडियो अगर पसंद आए कि वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये है हमारा एक पूरा हमने सर्किट बनाया हुआ है। जैसे कि आप समझिए इसको कि 100 टन की ये प्रेस हो गई, या फिर 50 टन की है, 60 टन की, ऐसे ये एक प्रेस हमने बनाया हुआ है। तो यहाँ हमने ऐसा क्यों बनाया हुआ है, अब हम सीधा क्या करते हैं, यहाँ लगाते हैं एक direction control valve. देखिए जैसे कि हमारा ऐसा भी चल रहा था, ये इस तरह से देखिए हम सीधा एक इस अपना सेटअप लगाते, ठीक है, पंप रिलीफ वॉल ये सबका, और यहाँ direction control लगा के सीधा ऐसे चला लेते, ठीक। ये भी है ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन भी एक और है, कौन सा है, देखिए ये वाला है दूसरा ऑप्शन, ये है solenoid control pilot operated direction control valve. कौन सा वाला, ये वाला, देखिए ये वाला जो मैंने इसका भी वीडियो मैंने बनाया हुआ है इसके ऊपर कि solenoid control, इसके ऊपर ये सोलेनॉइड लगा हुआ है, तो solenoid control pilot operated direction control valve के ऊपर ये एक हैवी हमारा direction control होता है, ठीक है, काफ़ी महंगा होता है, ठीक है। तो हम इसका भी यूज़ करके कर सकते हैं। तो वैसा क्यों कर रहे हैं, ये तो सिंपल है सर्किट। देखिए एक ये है, ये हो गया, ठीक है, इसमें direction control लग, लग रहा है, ऊपर है हमारा सोलेनॉइड, ठीक है। ये वीडियो मैंने पूरा बनाया हुआ है इसको रनिंग करते हुए, अभी भी बताएंगे सारा रनिंग करके इसको कि ये हम क्यों यूज़ कर रहे हैं, ऐसा हमारा इतना हैवी सर्किट क्यों कर रहे हैं भाई, इतना ताम झाम कर रहे हैं हम लोग, cartridge लॉजिकल इतना सारा लगाओ उसमें पायलट वायलेट सब, तो वही देखने की कोशिश करेंगे आप। तो देखिए ये हो गया। तो क्या है कि जहाँ हमें अब इतना हेवी सर्किट है, इतना हमारा हेवी सिलेंडर है, ठीक, 100 टन का प्रेस है, 50 टन का है, 60 टन का है, तो हमें वहाँ कहाँ क्या करना है, या फिर बड़ा सिलेंडर है हमारा, डाया बड़ा है, तो उसको जल्दी फिल करना है, तो हमें ज़्यादा वॉल्यूम लगेगा, ज़्यादा लीटर पर मिनट का हमें फ्लो लगेगा स्पीड की वजह से, ज़्यादा एलपीएम चाहिए उसको भरने के लिए सिलेंडर को। तो उसके लिए क्या है कि जब हमारा जैसे कि 60 एलपीएम है तो उसमें हमारा इधर चल जाता, नॉर्मल में तो चल जाता, ठीक है, इधर में।
यहाँ से देखिए यहाँ हमारा चल जाता है इससे। ये नॉर्मल वाला direction control है, जैसे मैंने पिछले भी कवर किया हुआ है इसको, तो इसी हमारा लो एलपीएम देता है, ठीक है, कम एलपीएम के लिए ठीक है, ठीक है। लेकिन अगर हम ये लगा देंगे वहाँ पे तो हमारा सिलेंडर पता चला कि उसको होने में ही आधा घंटा लग गया बाहर निकलने में, ठीक है। लो एलपीएम पे हमें स्पीड ही नहीं मिली, क्योंकि एलपीएम ज़रूरी है स्पीड के लिए, ठीक है। तो ये काम नहीं करेगा वहाँ पे, और ये सस्ता भी आता है लेकिन ये काम नहीं करेगा, ठीक। तो हम क्या करते हैं, इसका यूज़ करते हैं ये वाला। लेकिन ये कैसा है कि ये, ये आता है तीस से चालीस हज़ार का एक आता है, ठीक है। अब यहाँ मेन फंसता है बात यहाँ पे कॉस्ट कि कौन सा कितना महंगा है। ये आता है हमारा तीस चालीस हज़ार का एक ही आएगा ये सिंगल सेटअप, ठीक है। Solenoid control pilot operator direction control valve अगर ये लेने जाएंगे तो। लेकिन जो हमारा ये सेटअप है, हमारा जो ये cartridge logic valve है, ये, ये हमारा पाँच से छः हज़ार का एक आता है। तो जितने में हम वो एक डायरेक्शन कंट्रोलर लेंगे solenoid control pilot operated, उतने में हमारा ये पूरा एक सर्किट तैयार हो जाएगा, ठीक है। उतने में ये पूरा सर्किट आ जाएगा और इसका मेंटेनेंस भी इजी है, पार्ट्स भी इसके सिंपल है, इसको आप इजीली मेंटेन कर सकते हैं। और अगर, अगर एक आधा ये ख़राब भी हुआ तो इसको आप रिप्लेस कर सकते हैं, चार से पाँच हज़ार में या छः हज़ार में आपका काम हो जाता है। लेकिन अगर वो ख़राब हो गया solenoid control pilot operated direction control valve, तो ये जो पायलट वाले हैं ये इसको अगर रिपेयर करने जाएंगे या एक नया लेने जाएंगे तो ये बहुत महंगे पड़ते हैं, उतने में आपका ये पूरा बन जाएगा। और इसकी लाइफ भी अच्छी होती है, हमारा ये cartridge Logic Valve की अच्छी लाइफ होती है, जल्दी ख़राब भी नहीं होते हैं। तो ये हम इसलिए थोड़ा ज़्यादा प्रेफर करते हैं क्योंकि कॉस्ट इफेक्टिव है, ठीक, जल्दी ख़राब नहीं होते हैं और मेंटेनेंस में भी ईजी है, ठीक है। तो ये सब रन करके देखेंगे इसको कैसे काम कर रहा है, क्या कर रहा है, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सारा इसको रन करके दिखाऊंगा कैसे काम करते कर रहे हैं। तो समझ गए आप कि हम इसको यूज़ क्यों करते हैं, हमारा सर्किट को हम इतना कॉम्प्लिकेटेड क्यों कर रहे हैं, क्यों, पैसा, ठीक है, क्योंकि ये सस्ता पड़ता है और ईजी है, ठीक है, मेंटेन करने के लिए, मेंटेनेंस के लिए, ठीक। तो चलिए अभी देखते हैं, अभी अपना जैसे कि मैंने पिछले, पहले पिछले वीडियो में कवर कर लिया था ये सब, ठीक है। Cartridge Logic Valve क्या है, मेरा पिछला वीडियो देख सकते हैं, ठीक है, cartridge Logic Valve वाला, ठीक है, ये दूसरा पार्ट है हमारा, पहला पार्ट आप जाके देख सकते हैं। इसमें बताया था कैसा कैसा क्या क्या काम करता है, ये स्लीव है, ये क्या है, ठीक है, ये बाहर की बॉडी स्लीव है, ये पपेट है अंदर वाला स्प्रिंग, ठीक। तो ये सब मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ, तो ये आप जाके मेरा पिछला वीडियो देख सकते हैं जिन्होंने नहीं देखा होगा। उसमें हमने ये वाला सर्किट देखा था, ये वाला सर्किट हमने देखा था, ये वाला, अभी हम देखने वाले हैं अपना ये वाला सर्किट, और वो solenoid control pilot operator वाला भी देखेंगे सर्किट, तो दोनों देखेंगे, सबको रन करके देखेंगे सारा, इसमें सिलेंडर मोटर सब लगा के चेक करके रन करके देखेंगे कैसे काम करता है, ठीक है, ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए और आपको दोनों सर्किट समझ में आ जाए। बेसिक आपको बताएंगे रन करके। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा, या फिर आपको पहले सिंपल वाला solenoid control pilot operator वाला पहले दिखा देते हैं, ठीक, ताकि वो आपको क्लियर हो जाएगा जल्दी। ये वाला इसका वीडियो, ठीक है, ये वाला इसका पहले रन करके देख लेते हैं इसका सर्किट, ताकि ये कैसे काम करता है, क्या काम करता है, ये आपको जल्दी समझ में आ जाएगा, क्योंकि इसका सर्किट छोटा बनता है। ये देखिए इसका एक छोटा सर्किट बनता है। देखिए पहले इसको रन करके देखते हैं, ठीक है, किस तरह से काम कर रहा है। देखिए अभी हमारा सिलेंडर ऊपर है, ठीक है, अभी हम इसको नीचे लाएंगे, सिलेंडर को नीचे आया, ऊपर गया, ठीक है, नीचे आया सिलेंडर, इजी है। ये हमारा solenoid control कर रहा है किसको, यहाँ से पायलट का प्रेशर जा रहा है। आप मेरा solenoid control pilot operated वाला direction control का मेरा वीडियो देख सकते हैं, उसमें मैंने इसको पूरा रन करके इसको एक्सप्लेन किया हुआ है, ये सेंटर पोजीशन ऐसा क्यों लिया है, ये सब सारा एक्सप्लेन किया हुआ है पूरा, ठीक। तो आप मेरा वीडियो जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए कितने आसानी से ये काम कर रहा है, उसमें मैंने ये रन करके दिखाया हुआ है, वो भी देख सकते हैं, वीडियो जाके आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसमें मैं शॉर्ट में आपको समझा दे रहा हूँ, ठीक। तो हमारा सोलेनॉइड हो गया, ये हमारा pilot operated direction control large वाला, जैसे कि हमारा साठ एल पी एम के ऊपर लेना है, सौ एल पी एम लेना है, दो सौ, तीन सौ, तो ये हमारा काम आता है हाई एल पी एम के लिए, ये हमें काम आता है। लेकिन ये महंगा है, इसलिए हम किस पे जा रहे हैं, कार्ट्रेज को ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं, इसको नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये ख़राब हुआ तो ये हमारे जेब पे भारी पड़ेगा। एक ही अगर ये ख़राब हो गया, ये वाला ख़राब हो गया तो ठीक है, इतना नहीं तो हमारा सर्किट इतने में ही हो जाता है। हमें उतना हैवी सर्किट ये पाँच छः जो हम लगा रहे हैं cartridge logic valve, उतना हमें लाने की जरूरत नहीं पड़ती, पैसे की वजह से हम ये कर रहे हैं, ठीक है। तो उम्मीद है ये क्लियर हो गया होगा कि हम क्यों यूज़ कर रहे हैं, इसको यूज़ नहीं करते हुए, छोटा सर्किट को यूज़ करते नहीं करते हुए उतना हैवी सर्किट क्यों कर रहे हैं, ठीक। अब आते हैं कि उसमें, ठीक है, ये समझ गया आपको कैसे रन कर रहा है, आप मेरा वो वीडियो भी जाके देख सकते हैं, ठीक है, उसका direction control वाला। तो चलिए अभी चलते हैं अपने उस पर, अगले पे। सिंपल वाला आपको देखना है तो सिंपल वाला भी दिखा देते हैं आपको रन करके। ये देखिए मेरा सिंपल वाला, इसमें तो लेकिन ये हाई एल पी एम के लिए नहीं है, ये लो एल पी एम है, साठ के नीचे ही या फिर साठ के आसपास तक के, ठीक। देखिए नीचे गया, ये ऊपर आए, ठीक है, ये सिंपल है हमारा, ठीक। तो इस तरह से काम करता है। अभी देखिए, अब हम मेन जो आज का है इस पे बात करते हैं कि ये किस तरह से काम करेगा हमारा। देखिए यहाँ हमने direction control हटा दिया, कुछ लोग बोलेंगे कि यहाँ direction control use कर रहे हैं, तो ये सिंपल वाला है फोर बाय टू, ठीक है, ये सस्ते आते हैं, ठीक है। तो उसके रेट में हमारा solenoid control pilot operated के रेट में ये हमारा पूरा सर्किट बन जाएगा, ठीक है, इजी भी रहेगा और मेंटेनेंस भी इसका इजी रहेगा। और एक आधा ख़राब भी हो गया, कोई वॉल ख़राब हो गया, ये ख़राब हो गया, ये ख़राब हो गया, ये या फिर ये ख़राब हो गया, तो ये सब हमारा इजीली चेंज हो जाएगा पाँच छः हज़ार के अंदर।
ठीक। तो अभी देखिए अब हम इसको रन करके देखते हैं, ठीक। रन करने से पहले मैं आपको पार्ट बता देते हैं, ठीक है। तो देखिए हमने इसमें क्या क्या यूज़ किया हुआ। देखिए हमारे टैंक के नीचे ये हमारा फिल्टर, ठीक है, चेक वॉल के साथ स्प्रिंग लोड चेक वॉल लगा हुआ है, ठीक। ये पूरी असेंबली है इसमें, ठीक है। मेरे जो पुराने व्यूअर हैं वो समझ, उनको क्लियर समझ में आ रही है डब्बे, ये जो long short long short line है ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है। ये हमारा पंप हो गया, ये हमारा मोटर, ये हमारा रिलीफ वॉल, ये हमारा प्रेशर गेज, ये हमारा Cartridge Logic Valve, जिसके बारे में पहले ही बता चुका हूँ इसका फंक्शन क्या है, कैसे काम करता है, पहले वीडियो आप देख सकते हैं। इसमें हम इसके रनिंग की बात करेंगे, कैसे रन कर रहा है। ये हमारा direction control valve सिंपल वाला, ठीक है, फोर बाय टू, ये कैसे फोर बाई टू है ये भी आप वीडियो मेरा देख सकते हैं, कैसे समझ सकते हैं कि फोर बाई टू कैसे है ये, ठीक है। इसे फोर बाई टू कैसे बोलते हैं, क्या बोलते हैं, कैसे समझते हैं हम कि ये फोर बाई टू है कि नहीं है, ठीक है। सोलनॉइड ऑपरेटेड किस चीज़ से ऑपरेट हो रहा है ये सारा, ठीक। तो वो भी वीडियो मेरा आप जाके देख सकते हैं। तो फिर ये Cartridge Logic Valve हम कितने, एक दो तीन चार, ये पाँच Cartridge Logic Valve लगाए हुए हैं। ये पीछे से पायलट, ठीक है, क्योंकि Cartridge Logic Valve है तो उसके साथ पायलट ऑपरेटेड पायलट आता ही है। पायलट से पीछे से हम इसको ओपन या क्लोज कराते हैं। ये पायलट ही है जो इसको ओपन या क्लोज कराएगा, तो उसके लिए हमें direction control लगाना ही पड़ेगा। ये direction control ही उसको ओपन या क्लोज कराएगा पायलट से। तभी देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा जो ऑयल है वो पंप से के थ्रू होते हुए ये हमारा क्या करेगा, ये अनलोडिंग के काम आएगा। जब हमारा जैसे कि पंप हमारा आइडल है तो हम क्या करेंगे, इसको एक्टिवेट कर देंगे तो हमारा पंप पे कोई लोड नहीं आएगा, हमारा अनलोड होते रहेगा यहाँ से, ठीक है। तो हमारा पंप जो है वो फ्रीली मूव करेगा, हाई प्रेशर पर अनलोड नहीं करेगा, जिससे हमारा जो ऑयल है वो गर्म नहीं होगा, ठीक है, हीटअप नहीं होगा, हमारा ऑयल ठंडा रहेगा, ठीक, लोड नहीं आएगा पंप पे, पंप ख़राब भी नहीं होगा इससे। ये हमारा फिर ये देखिए यहाँ से भी कनेक्टेड है, यहाँ से पायलट से, ठीक है, और यहाँ से भी कनेक्टेड है मेन प्रेशर से, ठीक है, आगे से, और इसके यहाँ से जाएगा, ये पीछे साइड से भी ऑयल जाएगा इधर से, यहाँ से देखिए यहाँ से भी ऑयल, यहाँ से इसको प्रेशर यहाँ पीछे से आएगा और यहाँ आगे से आएगा, ठीक। यहाँ से होते हुए इसमें जा सकता है, यहाँ से होते हुए इसमें जा सकता है। अभी चलिए इसको रन करके देखते हैं कि ये किस तरह से काम कर रहा है, फिर आपको अच्छे समझ में आ जाएगा पूरा क्लियर कि ये किस तरह से काम करता है। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी हमारा पंप रन कर रहा है, ठीक। अब पंप रन कर रहा है तो यहाँ से इधर जा रहा है, पंप का तो प्रेशर नहीं आ रहा है, क्यों? ये यहाँ से अनलोड कर दे रहा है इसको इधर, देखिए ये कनेक्ट हो गया इधर से, यहाँ से direction control के थ्रू ये टैंक में कनेक्ट हो गया। अभी हम इसको लोड पे लाना है तो क्या करना है, ये देखिए कितना बार प्रेशर आ गया, 200 पे, ठीक है, 201 के लगभग आ गया हमारा प्रेशर। अभी देखिए क्या हुआ कि ये प्रेशर इधर से जाके और यहाँ से क्रॉस होते हुए ये देखिए यहाँ आया और पीछे से इसको ब्लॉक कर दिया। अब आगे प्रेशर और पीछे प्रेशर सेम है, और प्लस ये स्प्रिंग का जो फोर्स है 5 बार के आसपास हमने इसको सेट किया हुआ है, ठीक है, स्प्रिंग फोर्स। तो क्या हुआ, उसने एक्स्ट्रा फोर्स उस पर लगा दिया, तो 200 यहाँ था, 200 यहाँ था, ठीक है, जो भी दो सौ एक हो रहा है यहाँ पे, दो सौ क्या है, दो सौ एक ऊपर में है, और ये स्प्रिंग का फोर्स पाँच, तो दो सौ छः के आसपास ये प्रेशर आ गया, तो ऊपर का फोर्स ज़्यादा हो गया, इसलिए उसने उसको दबा के रखा हुआ है, नहीं तो ये खुल जाता है। ठीक है, तो ये हो गया ये लाइन। ठीक, और जैसे इसको अनलोड करना है, ये देखिए ये सीधा जाके क्या हो गया, पीछे से इसने टैंक कर दिया। क्यों? क्योंकि ये वाला हमारे यहाँ से जाके इधर कनेक्ट हो गया इसको, ठीक है, ये प्रेशर से कनेक्ट नहीं हुआ इससे, इसने सीधा इसको इधर भेज दिया। ठीक है, तो अभी ये अनलोड हो रहा है। अभी चलिए इसको हम लोग लोड पर लाते हैं, लोड पर ला दिया। अब क्या हो रहा है, यहाँ से तो उसने ब्लॉक कर दिया पीछे से, अब ऑयल नहीं जा सकता, हमारा लोड पे आ गया। और ऑयल हमारा क्या कर रहा है, यहाँ से कनेक्ट है, देखिए यहाँ भी कनेक्ट है, तो यहाँ से भी प्रेशर जा रहा है इसके पीछे, तो इसको ब्लॉक करके रख दिया, और यहाँ से पीछे से इसको ब्लॉक करके रख दिया, जैसे कि पीछे भी हमने देखा था वीडियो में अपने। अभी हमने क्या करना है, इसको रन कराना है, तो क्या करना पड़ेगा, हमें इसके जो पायलट का हमारा प्रेशर है उसको हमें कंट्रोल करना पड़ेगा। देखिए अगर हमें इसको क्या करना है, अभी देखते हैं ये ऊपर जाएगा, ऊपर ही है, ठीक है, तो ये ऊपर ही है, ठीक है। अभी क्या हुआ, प्रेशर देखिए यहाँ से जाके इसने यहाँ कनेक्ट कर दिया प्रेशर को, पायलट प्रेशर का, तो इससे क्या हुआ कि हमारा ये टैंक नहीं जाएगा इधर का ऑयल, हमारा क्या करता है फिर यहाँ से आएगा, ये देखिए पपेट हमारा उठ गया, यहाँ से जाके ऑयल इसमें जाएगा इसको, तो ये ऊपर ही है ऑलरेडी, तो ये और ऊपर तो नहीं जा सकता है, तो ये लोड में है अभी। और यहाँ से ऑयल हमारा इधर नहीं जा रहा है टैंक में, तो क्या होता है कि यहाँ से ऑयल इधर टैंक में चले जाता है और हमारा प्रेशर नहीं बनता, ठीक। तो हमारा ऑलरेडी ऊपर है, तो अब हम इसको देखिए नीचे करेंगे, देखिए जैसे प्रेशर इधर जीरो हुआ पीछे का, वो फट से उसने क्या किया, उधर से जो प्रेशर था इसको ड्रेन कर दिया यहाँ से, हल्का से जो था। अभी अगर हम इसको रन करेंगे तो ये देखिए, ये देखिए गया नीचे, ऑयल हमारा यहाँ से आया, यहाँ से पॉकेट के थ्रू होते हुए हमारा ऑयल चला गया अंदर इसके सिलेंडर के, और आगे का जो ऑयल था वो यहाँ से हमारा टैंक हो गया, क्यों? क्योंकि यहाँ से पीछे इसके लो प्रेशर है, पायलट प्रेशर इसका जीरो हो गया था इधर पीछे का, ठीक है। चलिए इसको वापस करते हैं। जैसे हम उसको प्रेस को दबाएंगे तो हमारा क्या होगा, जैसे हम बटन को दबाएंगे तो बटन हमारा क्या करेगा, उसको नीचे लेके जाएगा। जैसे ही बटन को छोड़ेंगे हमारा प्रेस वहाँ रुक जाएगा, या फिर हमारा जो जाके लास्ट में रुक जाएगा, तो ये वापस चले जाएगा हमारा बटन को हम जैसे छोड़ेंगे। और जैसे ही इसको करेंगे, आप देखिए गया ऊपर स्पीड में, हाई फ्लो हमारा है। यहाँ देखिए अभी नहीं जा सकता है, क्यों? हमने ये बटन को छोड़ा ही नहीं इसको। अभी हम पहले इसको छोड़ते हैं, ये देखिए ये किया हमने, गया नीचे, ठीक है। जैसे ही इसको छोड़ेंगे बटन को, ये हमारा इस पोजीशन में आ जाएगा वापस। ये देखिए फिर से हमारा इस तरह से, देखिए फ्रेंड्स इस तरह से ये हमारा पूरा सिस्टम काम करता है, ठीक है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और आपको ये क्लियर भी हो गया होगा कि हम ये हमारा जो Cartridge Logic Valve है वो क्यों यूज़ कर रहे हैं, ठीक, हम इसके जगह सिंपल वाला सर्किट का हम क्यों नहीं यूज़ कर रहे हैं, ठीक, मैंने इतने बार बता दिया आपको। तो उम्मीद है आपको ये सब समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स धन्यवाद।